उधर महाकुंभ कोरोना जांच फर्जीवाड़े मामले में सूबे की सियासत गर्मा गई है। राज्य सरकार ने इस घोटाले में एसआईटी जांच बैठा दी थी। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री Trivendra Singh Rawat ने इस मामले की उच्च स्तरीय जांच कराए जाने की बात कही है। तो वहीं Trivendra Singh Rawat ने विपक्ष पर राजनीति करने का गंभीर आरोप लगाया। इस दौरान हमारे संवाददाता ज्ञानेंद्र तिवारी ने खास बातचीत की पूर्व मुख्यमंत्री Trivendra Singh Rawat से।
महाकुंभ के दौरान कोरोना जांच के नाम पर हुए फर्जीवाड़े का मामला लगातार तूल पकड़ता चला जा रहा है। प्रदेश के अंदर इस बात को लेकर सियासत तेज है। ऐसे में लगातार बड़े नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं। हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री Trivendra Singh Rawat जी मौजूद हैं। सर, आपका एक बयान अभी-अभी सामने आ रहा है, एसआईटी जांच सरकार की तरफ से रखी गई है, आपकी तरफ से ये बात कही जा रही है कि, कि बड़ी एजेंसी को ये जांच दी जानी चाहिए। आखिर इसके पीछे की क्या सोच है आपकी?
देखिए, इसमें जो विपक्ष है या जब पब्लिक में जो सवाल उठ रहे हैं कि जो लोग जांच कर रहे हैं वो हमारे छोटी श्रेणी के अधिकारी हैं, सीओ हैं, इंस्पेक्टर हैं। यद्यपि उनकी योग्यता पर, उनकी क्षमता पर हमको पूरा विश्वास है, उनकी निष्पक्षता पर भी हमें पूरा विश्वास है, लेकिन सवाल जांच पर नहीं उठने चाहिए। ये कहा जा सकता है कि भाई सरकार के दबाव में आकर के और इन अधिकारियों ने सही जांच नहीं की है, सवाल उठाए जा सकते हैं। न्यायालय पर जनता का विश्वास है। सामान्य व्यक्ति ये सोचता है कि न्यायालय ने जो निर्णय दिया है वो सही है, और इसलिए मैंने शुरू से ये बात कही कि इस पर न्यायिक जांच होना चाहिए। मुख्यमंत्री जी ने एसआईटी जांच बैठाई है, मैं उसका भी स्वागत करता हूं, लेकिन अगर जुडिशियल जांच बैठती तो ज़्यादा अच्छा होता, वो लोग उसको पूर्ण पारदर्शिता उसकी लोगों के समझ में आती और लोग उस पर पूरी तरह विश्वास करते।
जिस समय ये मामला रहा होगा उस समय कहीं ना कहीं जिस तरीके से स्थिरता सरकार के अंदर देखने को मिली थी, लेकिन जिस तरीके से अगर हम बात करें बयानबाजी लगातार जारी है, अगर देखा जाए तो कौन ऐसे लोग वो दोषी हो सकते हैं उस समय? क्या लगता है आपको कौन से ऐसे लोग हैं, वो विभाग होगा या अधिकारी होंगे, जिस तरीके से नौकरशाही लगातार उस समय सक्रिय थी, किस तरीके से देखते हैं कौन ऐसे लोग हो सकते हैं वो?
देखिए, तो जांच का विषय है और उस पर अभी से कुछ बोलना ये उचित नहीं है।
मुख्यमंत्री जी ने जांच बिठाई है और जांच का परिणाम जब सामने आएगा तो कौन उसमें लिप्त हैं वो सब चीज़ें सामने आ जाएंगी। मुझे याद है जब मैं मुख्यमंत्री बना बना था तो एन एच सेवेंटी फोर उसका कुछ प्रकरण मेरे सामने आया था और हमने उस पर एस I T जांच बिठा के और कई पी सी एस अफसर और कुछ आई ए एस अफसर उन पर हमने कार्रवाई की थी, सस्पेंशन की कार्रवाई की थी और कई लोग उसमें जेल में भी गए, कई लोगों से वसूली हुई और कई लोगों पर अब भी कार्रवाई जारी है। इसलिए क्योंकि उसमें हर लेवल के अखिल भारतीय सेवा के अफसर उस जांच को कर रहे थे और इसलिए जो भी गड़बड़ अगर होती है तो वो जांच में सब सामने आ जाएगा। अभी हम किसी पर शक प्रकट करें वो उचित नहीं है, वो जांच को प्रभावित भी कर सकता है। जांच प्रभावित नहीं होनी चाहिए, जांच निष्पक्ष और पारदर्शी होनी चाहिए।
मामला कुंभ से जुड़ा हुआ है, ऐसे में विपक्ष लगातार हमलावर हो रहा है। कांग्रेस 25 तारीख को जिस तरीके से बड़ा एक आंदोलन करेगी, हरिद्वार में अनशन पे बैठेगी। दूसरी तरफ मुख्यमंत्री के खिलाफ मुकदमे की बात की जा रही है कांग्रेस की तरफ से कि 302 का मुकदमा दर्ज किया जाए। किस तरीके से देखते हैं विपक्ष के इन सवालों को?
देखिए, विपक्ष तो राजनीति कर रहा है और इस इश्यू को राजनीतिकरण इसका नहीं होना चाहिए। गंभीर विषय है, इसलिए उसी गंभीरता से उसकी जांच होना चाहिए, उसी गंभीरता के साथ सवाल उठाने वालों को सवाल उठाने चाहिए। मैं समझता हूं कि विपक्ष इस पर केवल और केवल राजनीति कर रहा है, इसको राजनीतिक रूप में नहीं देखा जाना चाहिए। ये लोगों के जीवन से जुड़ा हुआ सवाल है। अगर वहाँ पर वैक्सीन नहीं लगाई गई और लोगों को नेगेटिव रिपोर्ट दे दी गई, सॉरी, अगर टेस्टिंग नहीं हुई है और उसकी नेगेटिव रिपोर्ट अगर दे दी गई है तो उससे व्यापक हानि हो सकती है, व्यापक हानि हो सकती थी और हो सकता हुई हो। इसलिए उसको उतनी ही सीरियसली लेना चाहिए जितना ही गंभीर इश्यू है।
कुंभ के दौरान जिस तरीके से एक बड़ा फर्जीवाड़ा हुआ और ऐसे में सियासत प्रदेश के अंदर काफ़ी तेज देखने को मिल रहा है, लेकिन ये वक्त ही बताएगा, जांच के बाद ही पता चलेगा कि आखिर इसके वाकई में दोषी कौन है। लेकिन इस दौरान जिस तरीके से मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री सहित विपक्ष के लगातार जो बयान आ रहे हैं, ऐसे में सियासत जो हलचल है प्रदेश के अंदर वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है। देहरादून से कैमरा पर्सन धर्मेंद्र के साथ ज्ञानेंद्र तिवारी, नेटवर्क10।